एक सफल और अच्छे निवेशक बनने के लिए दबाइए बेल आइकन को और पाइए अच्छी वाली एडवाइस।
अक्सर आपस की बातचीत में आप लोगों का परिचय या उसकी तरफ देख के कुछ इस तरीके से बात करते हैं, अरे तुझे पता है वो ना एक करोड़ का आदमी है, वो ना दस लाख का आदमी है। तो आप उस इंसान को वैल्यू कैसे करते हैं कि वो एक करोड़ का है या दस लाख का है? दो मेन तरीके होते हैं। पहला कि आपको पता हो कि वो अपने बिजनेस में या अपने जॉब में साल का कितना कमाता है। दूसरा, आप ये देखते हैं कि उसके पास कितनी प्रॉपर्टी है, कार कौन सी है, फ़ोन कौन सा यूज़ कर रहा है। ठीक इसी तरह आज हम सीखेंगे किसी शेयर को वैल्यू करना, उसका सही दाम पता करना कि आपको उस पर्टिकुलर शेयर को कब और किस दाम पे खरीदना चाहिए, इन्हीं सिंपल तरीकों से, जिसे कहते हैं सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन। तो आज हम सीखेंगे सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन करना, जिसके जरिए आप कंपनी को वैल्यू करके ये पता कर सकते हैं कि कब आपको शेयर को खरीदना है और कब आपको शेयर को बेचना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra और आज हम फिनोलॉजी में सीखते हैं how to value a share. तो वैल्यूएशन करने के मेनली दो तरीके हैं। एक कि आप प्रॉफिट एंड लॉस या कैश फ्लो से उस कंपनी को वैल्यू करें कि वो कंपनी साल का कितना मुनाफा कमाती है या उसके पास कितना कैश आता है। आज हम डिस्कस कर रहे हैं दूसरा तरीका, जो कि इस बात पर निर्भर करता है कि उस कंपनी के पास कितने एसेट्स या कितने इन्वेस्टमेंट्स हैं जहां से उस कंपनी को रेगुलर इनकम मिलती रहती है, कितने अलग-अलग तरीके के उस कंपनी के पास इन्वेस्टमेंट्स हैं, कितने जरिए हैं कमाने के। तो इसे कहते हैं सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन। अब सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन किन कंपनियों के लिए किया जाता है? क्योंकि शेयर को वैल्यू करने के तरीके तो बहुत आसान है। आज इस वीडियो में आपको समझ में आएगा कि सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन भी कितना आसान है, लेकिन मुश्किल है ये डिसाइड करना कि कब आप कौन से तरीके से उस शेयर को वैल्यू करें, कब आप सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन लगाएं, कब आप पीई लगाएं, कब आप डीसीएफ लगाएं, इसको फिगर आउट करना ही मुश्किल है। तो जब आज हम सम ऑफ पार्ट्स सीख रहे हैं तो पहले जानते हैं इस वैल्यूएशन मेथड को आप किन कंपनियों के लिए यूज करेंगे। तो दो तरह की कंपनियों के लिए आप इसे यूज करेंगे। पहला है रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसी कंपनी, जो कंपनी बहुत अलग-अलग तरीके के बिजनेस में है। जैसे रिलायंस का रिटेल बिजनेस भी है, कपड़े और जूते बेचने का, रिलायंस का ज्वेलरी बिजनेस भी है, तीसरा रिलायंस का पेट्रोकेमिकल्स का बिजनेस भी है, चौथा रिलायंस का टेलीकॉम बिजनेस भी है, इसके अलावा उनका टेक्सटाइल का बिजनेस भी है। तो ये बहुत अनरिलेटेड एरियाज हैं, आपस में इसका एक दूसरे से लेना देना नहीं है। तो ऐसे में मैं जियो को अलग तरीके से वैल्यू करूंगा। शायद जब मैं जियो को वैल्यू कर रहा हूं तो मैं ये देखूंगा कि जियो के टोटल यूजर्स कितने हैं और पर यूजर रेवेन्यू कितना आ रहा है। फिर मैं उसको कंपेयर करूंगा एयरटेल से कि उसके टोटल यूजर्स कितने हैं और उसका पर यूजर रेवेन्यू कितना आ रहा है। और फिर मैं देखूंगा कि एयरटेल को, मान लीजिए एयरटेल के 100 यूजर्स हैं, और एयरटेल को पर यूजर पचास रुपए मिलते हैं, यानी टोटल एयरटेल पाँच हज़ार रुपए का रेवेन्यू कमाती है। तो एयरटेल को मार्केट वैल्यू कितनी मिली हुई है, यानी उसका मार्केट कैप कितना है। तो मैं ये कुछ डेटा एयरटेल में देखूंगा और फिर मैं उसी से जियो का वैल्यूएशन निकालने की कोशिश करूंगा। उसके बाद मैं रिलायंस के रिटेल का कंपैरिजन शायद बिग बाजार या डी मार्ट से करूंगा, रिलायंस ज्वेल का कंपैरिजन मैं तनिष्क से करूंगा, और इस तरीके से मैं अलग-अलग कंपनियों को उसके अलग-अलग राइवल से कंपेयर करके सब जोड़ के रिलायंस इंडस्ट्रीज का वैल्यूएशन लाऊंगा। मैं जानता हूं ये अभी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन अभी आप इतना समझ लीजिए कि अगर एक ही कंपनी बहुत अलग-अलग तरीके के बिजनेस करती है तो सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन एक अच्छा तरीका हो सकता है। दूसरा, कौन सी कंपनियों को अपन वैल्यू करेंगे इस तरीके से? दूसरी तरह की कंपनियां हैं होल्डिंग कंपनीज। अब ये होल्डिंग कंपनीज क्या होती हैं? होल्डिंग कंपनीज वो होती हैं जो खुद कुछ बिजनेस नहीं करती या बहुत कम बिजनेस करती हैं। मेजर उनका काम है दूसरी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करके रखना, यानी वो इन्वेस्टमेंट कंपनीज होती हैं, एक तरह से आप समझ लीजिए कि म्यूचुअल फंड के जैसे। तो कुछ ऐसी कंपनियों का मैं आपको एग्जांपल दे सकता हूँ, टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन, जो ज़्यादातर टाटा ग्रुप्स और कुछ बाहर की कंपनियों में भी इन्वेस्ट करती है। खुद वो कोई बिजनेस नहीं करती सिवाय बाकी कंपनियों में इन्वेस्ट करने का। इसके अलावा गोदरेज इंडस्ट्रीज एक इस तरह की कंपनी है जिसका खुद का भी केमिकल्स का बिजनेस है, लेकिन उसका बहुत ज़्यादा हिस्सा दूसरी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट के रूप में है। सुंदरम क्लेटन भी इस तरह की कंपनी है, बजाज होल्डिंग्स भी इस तरह की कंपनी है, महाराष्ट्र स्कूटर्स भी इस तरह की कंपनी है। तो ऐसी बहुत सारी होल्डिंग कंपनीज हैं जिनका मेन फोकस है अपनी ग्रुप की कंपनीज में या फिर दूसरी कंपनियों में भी पैसा लगा के इन्वेस्ट रख करके छोड़ देना। तो ये एक तरह से इन्वेस्टमेंट कंपनीज हैं। इसके लिए सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन बहुत अच्छा रहता है, इन कंपनीज को ऐसे ही वैल्यू करना चाहिए। अब ये भी जान लेते हैं कि किन कंपनीज को आप ऐसे वैल्यू नहीं करेंगे। ये है जो बहुत फोकस्ड कंपनी है, जो एक प्रोडक्ट कैटेगरी में काम करती है, जैसे Gillette, razors, shaving cream, shaving foam, यहां तक जिलेट लिमिटेड है, तो यहां हम सम ऑफ पार्ट्स नहीं करेंगे। कोलगेट में हम सम ऑफ पार्ट्स नहीं करेंगे, बाटा में हम सम ऑफ पार्ट्स नहीं करेंगे। जो फोकस्ड कंपनीज हैं उनमें सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन नहीं करेंगे। तो अब एक लाइव एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताता हूं कि सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन कैसे किया जाता है। देखिए, अब आपको दिख रहा होगा कि बजाज होल्डिंग्स की मार्केट कैप, मार्केट कैप क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। मार्केट कैप मतलब एक शेयर का दाम मान लीजिए सौ रुपए और उस कंपनी के टोटल पचास शेयर हैं, तो एक शेयर का दाम सौ इंटू टोटल शेयर्स मतलब सौ इंटू पचास, तो इस कंपनी का मार्केट कैप हो गया पांच हजार। उसी तरह बजाज होल्डिंग्स लेते हैं, इसका मार्केट कैप कितना है? लगभग चालीस हजार करोड़, यानी एक शेयर का दाम जो अभी साढ़े तीन हजार के आसपास है, इनटू टोटल शेयर्स हो गया चालीस हजार करोड़। ये हमें बताता है कि अगर मुझे पूरी कंपनी, उस कंपनी के सारे शेयर्स खरीद लेने तो वो मुझे चालीस हजार करोड़ में मिलेंगे, यानी ये पूरी कंपनी चालीस हजार करोड़ की है। तो ये हुआ market cap. Sum of parts valuation mainly market cap पे फोकस करता है, तो इसलिए मैंने आपको मार्केट कैप समझाया। तो चालीस हजार करोड़ रुपए टोटल कंपनी में बजाज होल्डिंग्स खरीद सकता हूं चालीस हजार करोड़ रुपए में। तो ये है इनकी एनुअल रिपोर्ट। इसमें इन्होंने बताया है कि बजाज होल्डिंग्स के पास 33% हिस्सेदारी है बजाज ऑटो की, यानी बजाज ऑटो की 33% ओनर है बजाज होल्डिंग्स। तो अब बजाज ऑटो का जरा मार्केट कैप देख लीजिए। अब इसका अगर मैं 33% करूं तो ये आता है लगभग अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए, यानी बजाज होल्डिंग्स के बजाज ऑटो में जो इन्वेस्टमेंट है उसकी आज की वैल्यू है लगभग अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए। अब सेकंड कंपनी लेते हैं, यह है बजाज फिनसर्व। अब बजाज फिनसर्व में बजाज होल्डिंग की ओनरशिप है लगभग 39%, यानी अब अगर मैं बजाज फिनसर्व के मार्केट कैप का 39% करूं तो वो आता है लगभग पैंसठ हजार रुपए। अब उसी तरह तीसरी कंपनी लेते हैं जो है महाराष्ट्र स्कूटर। महाराष्ट्र स्कूटर में ये एनुअल रिपोर्ट दिखा रही है कि 24% होल्डिंग है बजाज होल्डिंग्स की, लेकिन ये पिछले कुछ महीनों में बढ़ के अब इक्यावन परसेंट हो गई है। तो बजाज होल्डिंग आधा महाराष्ट्र स्कूटर्स को ओन करती है। महाराष्ट्र स्कूटर्स का टोटल मार्केट कैप आपके सामने है 5000 करोड़ के आसपास, इसका आधा हुआ ढाई हजार करोड़, यानी बजाज होल्डिंग्स के टोटल इन्वेस्टमेंट्स की आज वैल्यू कितनी है, तो हम इन तीनों को प्लस कर देंगे, अट्ठाईस हजार करोड़ प्लस पैंसठ हजार करोड़ प्लस ढाई हजार करोड़, तो ये आ रहा है लगभग पंचानवे हजार करोड़, यानी 95,000 करोड़। तो बजाज होल्डिंग्स के इन्वेस्टमेंट्स की समझ लीजिए कि बजाज होल्डिंग ने बजाज ऑटो के शेयर्स खरीदे हुए हैं, बजाज फिनसर्व के शेयर्स खरीदे हुए हैं और महाराष्ट्र स्कूटर के शेयर खरीदे हुए हैं। तो इन शेयर्स का टोटल दाम अगर वो आज बेचे तो उसे मिलेगा 95,000 करोड़। लेकिन 95,000 करोड़ हुआ इसका सम ऑफ पार्ट्स, ठीक है, सारे इसके इन्वेस्टमेंट्स, कुछ पार्ट ऑटो में था, कुछ पार्ट स्कूटर में, कुछ पार्ट फिनसर्व में, ये सारे पार्ट्स को जोड़ दो तो इसका सम आ रहा है 95,000 करोड़। लेकिन हमने सबसे पहले क्या चेक किया था कि बजाज होल्डिंग्स केवल 39,000 करोड़ में अवेलेबल और टोटल इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू है 95,000 करोड़, जो मुझे मिल रहा है 39,000 करोड़ में, क्योंकि ये इसका मार्केट कैप है, यानी पूरी कंपनी मैं केवल इतने में खरीद सकता हूं। तो मुझे उसके इन्वेस्टमेंट्स पे जो 95,000 करोड़ हैं उस पे 55-60% का डिस्काउंट मिल रहा है। वही इन्वेस्टमेंट्स उन्हीं शेयर्स में अगर मैं बजाज होल्डिंग्स के थ्रू करूं तो मुझे 55-60% सस्ती पड़ रही है।
इसे कहते हैं सम ऑफ पार्ट्स वैल्यूएशन। यहां अब मैं आपको दो इंपॉर्टेंट चीजें बता देता हूं कि आपको ये शेयर कब लेना चाहिए और कब नहीं। पहली चीज, आपको कोई भी होल्डिंग कंपनी का शेयर तब लेना चाहिए जब अपने इन्वेस्टमेंट से वो लगभग 30% डिस्काउंट पे चल रही हो। यानी कि अगर मैं मान लूं कि बजाज होल्डिंग्स के इन्वेस्टमेंट्स की टोटल वैल्यू 1 लाख करोड़ है सिंप्लिसिटी के लिए, तो अगर बजाज होल्डिंग का मार्केट कैप मुझे 70,000 करोड़ से कम मिले तो मैं उसे ले लूंगा, क्योंकि यूजुअली ग्लोबली होल्डिंग कंपनीज अपने इन्वेस्टमेंट से 30-35% के डिस्काउंट पे चलती हैं। अब ये डिस्काउंट पे क्यों चलती हैं? बहुत सारे कारण हैं। पहला, क्योंकि इस होल्डिंग कंपनी के भी तो कुछ खर्चे हैं। ये होल्डिंग कंपनी भी टैक्स देगी, ये होल्डिंग कंपनी भी मैनेजमेंट को फी देगी, एम्प्लॉय रखेगी, कागज़ मेंटेन करेगी, उसके भी खर्चे हैं। और दूसरा, अब बजाज होल्डिंग अपनी बजाज ग्रुप के सारे इन्वेस्टमेंट्स कल को बेच के पैसा लेके बाहर थोड़ी निकल जाएगी, क्योंकि उसे भी तो उस कंपनी में इन्वेस्टेड रहना है, वो उसके ग्रुप की कंपनी है, वो अपनी कंपनी के शेयर्स खुद ही बेच के अपनी कंपनी को किसी और के हाथों में थोड़ी ना दे देगी। तो एक्चुअली इन ऑल प्रोबेबिलिटी वो इन शेयर्स को बेचेगी नहीं, इसलिए भी डिस्काउंट रहता है। तो इस तरह के कुछ कारण रहते हैं जिस कारण 30-35% का डिस्काउंट कॉमन है। तो अगर 1 लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट्स मुझे पैंसठ-सत्तर हजार में मिलें तो ये अच्छी बात है। लेकिन अब इसमें दूसरी बात आती है, क्या पता बजाज ऑटो, बजाज फिनसर्व, ये सारे स्टॉक्स ओवर वैल्यूड हैं। एक्चुअली इनकी जो वैल्यू जुड़ के आ रही है वो 1 लाख करोड़ होनी ही नहीं चाहिए, वो सारे स्टॉक्स ओवर वैल्यू हो चुके हैं टेम्पररीली, और अगर कल को वो गिर गए तो मेरी इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यूएशन भी तो गिर जाएगी। तो मुझे इसकी सेफ्टी का भी ध्यान रखना है। तो इसके लिए मैं 20% मार्जिन ऑफ सेफ्टी ले लूंगा। यानी मैंने पहले क्या किया, पहले मैंने 30% डिस्काउंट अज्यूम कर लिया, 1 लाख पे 70,000 से ऊपर मैं नहीं दूंगा, और अब इस 70,000 पे मैं 20% मार्जिन ऑफ सेफ्टी लूंगा जो कि लगभग 14,000 आता है। यानी कि इस बजाज होल्डिंग्स में मैं तभी इन्वेस्ट करूंगा अगर इसका मार्केट कैप पचपन छप्पन हजार करोड़ के नीचे है। तो क्या अभी पचपन छप्पन हजार करोड़ के नीचे है? जी हाँ, अभी 40,000 करोड़ के आसपास है। तो अभी ऐसे समय में ये स्टॉक आइडियली मुझे ठीक लगता है, इन्वेस्टमेंट वैल्यूएशन के हिसाब से मैं स्टॉक में इन्वेस्ट करूंगा। लेकिन अब एक वार्निंग, इस वीडियो में मैं आपको इन्वेस्टमेंट रिसर्च करना सिखा रहा हूं, ये कोई रिसर्च रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आपको बाय या सेल करने की एडवाइस बिल्कुल नहीं दे रहा हूं। ये सिर्फ मैं आपको सिखाना चाहता हूं ताकि आप इस तरह का कैलकुलेशन खुद कर सकें। और हो सकता है बजाज ऑटो, बजाज फिनसर्व 20% से ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो, उस केस पे मेरा ये कैलकुलेशन गलत साबित होगा, इसलिए मेरे कहने पे इस शेयर पे बिल्कुल निवेश ना करें। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, सिर्फ इसलिए कि 1 लाख का इन्वेस्टमेंट है और पचास पचपन हज़ार पे कंपनी मिल रही है आप इन्वेस्ट कर लेंगे, ये भी सही नहीं है। आपको ये भी देखना है कि जो कंपनीज में इन्वेस्ट किया गया है, जिसके शेयर्स की वैल्यू हम कैलकुलेट कर रहे हैं, वो कंपनीज अच्छी हैं कि नहीं, उनका बिजनेस मॉडल अच्छा है कि नहीं। आपको इनडायरेक्टली एक होल्डिंग या इन्वेस्टमेंट कंपनी के थ्रू उन कंपनीज में इन्वेस्ट करना भी चाहिए कि नहीं।
जैसे अगर आप गूगल करेंगे कि holding company discounts in India, तो आपको बहुत सारी ऐसी होल्डिंग कंपनीज मिल जाएंगी जो 80-90% डिस्काउंट पे चल रही हैं। यहाँ तो मैं आपको कह रहा हूँ कि 100 का 55 में ले लो, यानी कुल मिला के 45% डिस्काउंट पे ले लो, लेकिन बहुत सारी ऐसी कंपनीज मिल जाएंगी जो 80-90% डिस्काउंट पे चल रही हैं अपने इन्वेस्टमेंट्स के, और वो हमेशा चलती भी रहेंगी। क्यों? क्योंकि जिन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट हुआ है वो स्टॉक्स की क्वालिटी ही अच्छी नहीं है, वो कंपनियां इन्वेस्ट करने लायक ही नहीं है। तो कुछ अच्छी होल्डिंग कंपनीज जिसमें आप इस तरह का कैलकुलेशन कर सकते हैं वो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। जैसे सुंदरम क्लेटन हो गई, गोदरेज इंडस्ट्रीज़ हो गई, बजाज होल्डिंग्स हो गई, एच डी एफ सी लिमिटेड भी, हालांकि उसका खुद का बिजनेस भी बहुत बड़ा है, लेकिन वो चाहे H D F C insurance हो, चाहे H D F C mutual fund हो या H D F C bank हो, उसमें भी उसका अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है। तो एक तरीके से आप उसे सेमी होल्डिंग कंपनी समझ सकते हैं। तो इस तरह की जो क्वालिटी कंपनीज हैं उनमें आप इस तरह का वैल्यूएशन कर सकते हैं। कोई भी ऐसी एरी गैरी कंपनी है उसको सम ऑफ पार्ट वैल्यूएशन करके बिल्कुल ना खरीदें, नुकसान होगा। हमेशा क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज बिल्कुल बिल्कुल ना करें। तो आपको ये वैल्यूएशन का तरीका कैसा लगा? क्या आपको सिंपल लगा? अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अब मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि अगले वीडियो के लिए मैं कौन सा वैल्यूएशन मेथड चुनूं। क्या मैं पीई चुनूं, क्या मैं पीबी चुनूं, क्या डीसीएफ या फिर सिनेरियो एनालिसिस। आप जो कहेंगे अगला वैल्यूएशन वीडियो उसी पे बनेगा। तो अगर आप किसी भी स्टॉक को वैल्यू करना सीखना चाहते हैं, अगर आप ये सीखना चाहते हैं कि आप किसी भी शेयर को खरीदने का सही समय और दाम पता कर सकें, अगर आप किसी भी शेयर के बारे में खुद इन डेप्थ रिसर्च करना सीखना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे एक साल के इन्वेस्टिंग कोर्स, जहां मैं आपको text lessons, videos, downloadable content और क्विजेस के जरिए सिखाऊंगा एक एक्सपर्ट इन्वेस्टर्स बनना। तो आप अकेडमी ऑफ वैल्यू इन्वेस्टर को ज्वाइन कर सकते हैं ऊपर दिए गए कार्ड पे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए। मुझे आपका अकेडमी में इंतजार रहेगा। और ये कोर्स हिंदी और इंग्लिश जिस भाषा में आप कंफर्टेबल हैं उसमें अवेलेबल है। हम हर रोज़ बहुत सारा इंफॉर्मेशनल और नॉलेजेबल कंटेंट शेयर कर रहे हैं ट्विटर और इंस्टाग्राम पे, जिसकी आईडी अब आपके स्क्रीन पे है, तो ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे वीडियोस। तब तक के लिए this is pranjal kamra signing off, bye bye.